अस्सलाम वालेकुम, welcome to Farooqi VLogs। आज एक हफ़्ते के डिले के बाद मैं आ, वीडियो बना पाया हूँ। मैंने जैसा कि पिछले वीडियो में अपने कहा भी था कि कुछ ज़ाती मसरूफियात की वजह से मैं आ, पाबंदी से वीकली दो वीडियोस नहीं बना पा रहा, लेकिन लास्ट वीक बिल्कुल स्किप हो गया था। तो मेरी अब ये आ, उस गैप को फिल करने के लिए ये कोशिश रहेगी कि छोटे छोटे तीन चार वीडियोस अलग अलग सिंगल सिंगल टॉपिक्स पे बनाऊँ। क्यों? उसकी वजह ये भी है कि मैंने ऑब्ज़र्व किया है कि जब हम सब्सक्राइबर क्यूरीज़ में कोई सवाल डाल देते हैं, उसको तीन चार सवाल एक साथ होते हैं, उनका जवाब देता हूँ, तो जवाब तो मैं दे चुका होता हूँ, लेकिन उमूमन जो देखने वाले हैं वो आ, आ, उसके तमाम टॉपिक्स को जो है वो नहीं देखते, जिसकी वजह से वो सवालात दोबारा से आते हैं। तो अब मैंने ये सोचा है कि सब्सक्राइबर क्यूरीज़ या इस तरह के जो सेगमेंट्स हैं उनको भी शॉर्ट वीडियोस की शक्ल में चार पाँच मिनट छः मिनट के वीडियोस की शक्ल में पेश करूँगा और मैक्सिमम एक या दो सवालात का जवाब एक साथ दूंगा, उससे ज़्यादा नहीं। तो बेहतर ये होगा और अलग अलग टॉपिक्स बन जाएंगे तो लोगों को सर्च करने में भी आसानी होगी। वीडियो को आज जो टॉपिक हमने सेलेक्ट किया है वो मुझे काफ़ी वक्त से लोगों ने पूछा भी है और बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। गो के ये मेरे वो जो Self Defense वाला वीडियो है जिसका पीपी मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, तो उससे ही कुछ कुछ ये सवालात बने हैं, तो इंटरेस्टिंग है, इसलिए मैं उस सवाल को पहले लेना चाहूँगा। सवाल ये है कि क्या illegal weapon से Self Defense किया जा सकता है? अब इसके अंदर बहुत सी टेक्निकलिटीज़ हैं, लेकिन मैं सिर्फ उसे दो पहलुओं में, ब्रॉड पहलू, दो एस्पेक्ट्स के अंदर कवर करने की कोशिश करूँगा। वीडियो को बाकायदा शुरू करते हैं इस रिक्वेस्ट के साथ कि चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करिए और वीडियोस को लाइक एंड शेयर कीजिए। दुआओं में ज़रूर याद रखिए। तो Self Defense की सूरत में अगर कोई illegal weapon इस्तेमाल करता है तो इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं, क्या वो इस्तेमाल कर सकता है, क्या नहीं कर सकता, इसको मैं दो पहलू इसके बनाए हैं, वो आप उस पर गौर कीजिएगा। देखिए, Self Defense हो या आम सूरत हाल हो, illegal weapon, illegal weapon सबसे पहले है क्या चीज़? Illegal weapon वो है जो कि गैर लाइसेंस शुदा है, जिसका कोई नंबर नहीं है या उसका कोई लाइसेंस नहीं है या वो किसी और से एक्वायर किया गया है, तो ये वो illegal weapon की कैटेगरी में आ जाता है कि जो आप कानूनी तौर पे अहल नहीं होते इस्तेमाल करने के। तो भाई कोई भी गैर कानूनी असलहा आप किसी सूरत में इस्तेमाल करना बहुत दूर की बात है, उसे रख भी नहीं सकते, पोजेस भी नहीं कर सकते, एक्वायर भी नहीं कर सकते। इसके लिए Sindh arms act section, Sindh act है तो सेक्शन होता है, इसका रूल नहीं होता, सेक्शन तेईस वन ए वाज़े तौर पर चौदह साल की सज़ा बताता है कि इसमें चौदह साल की सज़ा है कि अगर किसी ने weapon एक्वायर किया, पोजेस किया, कैरी किया, चलाना तो इसमें लिखा हुआ भी नहीं है कि चलाना, और सिर्फ एक्वायर के हासिल कर लेना, कैरी कर लेना, पोजेस कर लेना, या इसमें ये तक है कि अगर weapon का कोई पार्ट भी लेके चल रहे हैं, यानी कि वो weapon का ही पार्ट है, फर्ज करें बैरल लेके चल रहा है कोई, इलीगल है, तो बैरल या मैगजीन्स लेके, भरी हुई गोलियां लेके चल रहे हैं, मतलब आप मैगजीन में गोलियां डाल के चल रहे हैं या गोलियां लेके आप साथ चल रहे हैं, आपके पास लाइसेंस नहीं है तो आप गैर कानूनी तौर पे लेके चल रहे हैं, ठीक है। और ये बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। पहले के वक्तों में ये तेरह डी की सज़ा कहलाती थी, तेरह डी का केस बनता था, और आम तौर पे जितने भी रॉबर्स, स्नैचर्स जितने भी मिलते हैं इन पे आप देखेंगे कि तेईस वन ए और पहले के वक्त में तेरह डी का केस ज़रूर लगा होता था, वरना पुलिस जैसे होता है आमतौर पे कि कहीं से किसी को असलहा मिल गया और वो जो है उन्होंने उसके ऊपर केस बनाने के लिए भी, किसी को गैर कानूनी तौर पर मुलव्वस करने के लिए भी हो जाता है, आपसी दुश्मनियाँ होती हैं, बहुत से मामलात हैं हमारे मुल्क में ये चीज़ चलती है, तो जो कि होनी नहीं चाहिए, इलीगल है, गलत है। लेकिन आपने देखा है कि कोई मासूम आदमी होता है बेचारा, उसे भी एक weapon पकड़ा दिया और वो जो है फंस गया और प्रॉब्लम प्रॉब्लम में मुब्तला हो गया। ऐसा होता है, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप लोगों ने या लोग नहीं जानते। जैसे ड्रग्स वगैरह के लिए होता है कि एक एक पैकेट ही डालना है जेब के अंदर, बस उसके बाद वो बरामद हो जाता है, बरामद होने के बाद वो पकड़ा जाता है। तो ये याद रखिएगा, illegal weapon किसी सूरत भी अलाउड नहीं है, सिर्फ एक कंडीशन। दूसरा पहलू जो मैं बता रहा हूँ, इस पहलू को मुझे पहले बताना चाहिए था लेकिन मैं पहलू को बाद में बता रहा हूँ, गौर से सुनिएगा। अगर आप Self Defense situation में फंस गए और आपने रॉबर या स्नैचर का pistol छीन के उस पर फायर कर दिया, pistol टेक्निकली अगर देखा जाए तो ये इलीगल था, लेकिन आपने अपनी Self Defense में उसका चाकू, खंजर, तो बंदूक जो भी थी, तो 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 खैर कोई लेके नहीं चलता, लेकिन मैं एक बात बोल रहा हूँ, तो बंदूक जो भी थी तो वो जो है आपने लेके चला दी, या आपको किसी सूरत भी वहाँ से एक्वायर हो गई, कहीं से pistol मिल गई या किसी दूसरे की एक्वायर कर ली, ऐसी सिचुएशन के अंदर अगर आपने Self Defense की सूरत में अपने दिफा के लिए इस्तेमाल कर ली तो इसके अंदर सर्कमस्टांशियल एविडेंस बहुत मैटर करेंगे कि आपकी pistol थी नहीं थी, क्योंकि वो भी इनकार कर देगा।
जिसको गोली लगेगी अगर ज़ख्मी हो गया, उसका साथी होगा तो वो भी इनकार इनकार कर सकता है कि मेरी pistol नहीं थी, क्योंकि वो भी गैर लाइसेंस याफ्ता होती है। कोई भी ऐसा नहीं देखा गया कि लाइसेंस याफ्ता pistol से कोई robbery या snatching. तो सिर्फ इस सूरत के अंदर illegalweapon इस्तेमाल किया जा सकेगा। वो भी ज़ाहिर है एक ऐसी सिचुएशन बन गई है जिसके अंदर इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ गई है, तो सरकमस्टांसेस ही बता रही हैं कि अपनी जान के बचाव के लिए तो इंसान कुछ भी इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन इस प्रॉब्लम में भी, इस सिचुएशन के अंदर भी होगा ये कि पुलिस जो है बहुत जांचने पे आ जाएगी कि ये weapon किसका था, क्या था। लेकिन इस सूरत में आपको एक गुंजाइश है कि अपनी दिफा में आपने अगर रॉबर का जो है वो pistol ले लिया या उसका असलहा ले लिया और इस्तेमाल कर लिया, ये जायज़ है। अदर किसी भी सूरत में चौदह साल की सज़ा है। हरगिज़ गैर कानूनी असलहा उसको अपने करीब भी ना आने दें। करीब आना मतलब किसी दोस्त का असलहा है, आपने रखना भी नहीं है घर में, अमानतन भी नहीं रखना, आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है कि आप किसी का weapon उठा के रख लें घर में। किसी की अमानत, इस तरह की अमानत आपको रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये ज़िंदगी का उसूल बना लेना चाहिए। कोई किसी वक्त भी प्रॉब्लम में फंस सकता है, पता नहीं क्या मामलात हों, दुनिया जानती है, सब जानते हैं कहाँ कहाँ लोग प्रॉब्लम से फंस जाते हैं। तो weapon, असलहा, बंदूक या ऐसी चीज़ें, राइफ़ल, कोई भी चीज़ है अगर किसी और की है, आपके पास, उसके पास वैलिड लाइसेंस नहीं है, आप उसे अपने करीब भी ना आने दें। अपने घर में आना तो बहुत दूर की बात है, उससे कोई इस्तेमाल करना तो बहुत ही दूर की बात है कि अपनी weapon. हाँ, इस सूरत में भी एक पॉइंट अभी बातों में ही जहन में आ गया कि अगर कोई दोस्त आया हुआ है, उसका weapon है और इस दौरान कोई robbery हो गई और आपने लेके चला दिया उसके weapon से, ये भी एक तरह की गुंजाइश बन जाती है कि आपने चलाया, गो कि आपका weapon नहीं था लेकिन आपके हाथ में है। ये वही बात आ जाती है जो मैंने एक्वायर करने का कहा कि कोई ऐसी सिचुएशन हो जाए। तो ये एक तरह के सिनेरियोज हैं। कानून तो सिनेरियोज पे चलता है, एग्जाम्पल्स पे चलता है, इलस्ट्रेशन पे चलता है। तो एक इलस्ट्रेशन ये भी है कि हो सकता है कि इस तरह के, लेकिन दूसरी किसी भी सूरत में अपने अपने घर, अपने बॉडी, उससे किसी और का असलहा दूर रखें। असलहा क्या, उसका कोई पार्ट, गोली, कोई और चीज़ भी, एमुनेशन भी अपने से दूर रखें। अगर आप वैलिड लाइसेंस नहीं रखते तो आपको असलहे के पास जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। गैर कानूनी असलहे से किसी किस्म का इस्तेमाल करना चौदह साल की सज़ा, ये मैं बार बार कह रहा हूँ, कानून कह रहा है, और नॉन बेलेबल ऑफेंस है ये, इसकी कोई बेल नहीं है, बहुत प्रॉब्लम में फंस जाते हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा? बातें मैं बार बार रिपीट भी करता हूँ, कुछ लोग कहते हैं आप गिडमिट कर देते हैं बातों को, लेकिन मैं गिडमिट नहीं करता, मेरी मेरा अंदाज़ पढ़ाने वाला होता है।
मैं टीचिंग बैकग्राउंड से भी हूँ, पढ़ाया भी है, तो मैं पढ़ाने वाले अंदाज में बात करता हूँ, तो मैं रिपीट करता हूँ ताकि हैमरिंग कर करके, जैसे बच्चों को या किसी को अगर लेक्चर दिया जाता है तो हैमर किया जाता है, जब तक आप उसे हैमर नहीं करेंगे उसे याद नहीं होगा। तो कुछ लोग इसको बुरा भी मानते हैं कि आप बार बार एक चीज़ को रिपीट कर रहे हैं, लेकिन बार बार रिपीट करना मेरी नज़र में सही है, जिसकी नज़र में नहीं है वो स्किप कर सकता है वीडियो को, आगे आगे की तरफ जा सकता है। तो आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ मिलूंगा। कोई गलती हो गई हो तो उसके लिए बेहद माजरत, कोई बात अगर गलत निकली हो या गलत एग्जाम्पल दे दी हो, मेरी तस्हीह की ज़रूरत है तो लाज़मी तौर पर कमेंट कीजिएगा। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। आज के लिए अल्लाह हाफिज़।